ह meet ले लंडकरोग वեղकेम टूजर चैनल ओम लैब्स दोस्तों आज़ं इस वाले वीडियो में हम आपसे लुक्स लॉट ju के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों लॉटिकर बारे में जानने से पहले हमें ये पताव नच्छी है कि हुक्सला होता का है, हुक्सला का मतलब क्या होता है, तो जब भी हम किसी bode को किसी spring के under hang करते हैं, तो spring में कुछ extension produce होती है, और वो जो body हम spring के under hang करते हैं, उसको हम load कहते हैं, तो अगर मैं load बढ़ाता रहूँगा, तो spring में extension भी ज्यादा होती रहेगी अगर मैं load और बढ़ाऊंगा तो spring में extension ज्यादा produce होगी तो इसे हम यह कह सकते हैं कि हम एक spring के under जितना ज्यादा load add करेंगे spring में उतना ही extension produce होगा तो extension produce is directly proportional to load applied तो hooks law यही statement state करता है या फिर हम load applied को stress भी कह सकते हैं और extension produce को strain भी कह सकते हैं तो strain is directly proportional to stress कि जितना हम ज्यादा stress देते रहेंगे spring को spring में उतना ही strain बढ़ता रहेगा तो hooks law operators को किसी भी helical spring का force constant find out करने के लिए use करा जाता है तो सबसे पहले हम इस hooks law operators के parts के बारे में discuss कर लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर हमको एक iron stand दिया गया है और इसी iron stand के उपर हमने यहाँ पर एक 25 cm का scale fix करके रखा है इस scale के पीछे आपको दो screws भी मिलते हैं जिसकी help से आप scale की height को adjust कर सकते हैं और हमने iron stand के उपर एक rigid support की help से एक helical spring टांग रखा है जिसके नीचे हमने एक pointer भी attach करके रखा है pointer के साथ already attached एक slotted weight भी है जिसका total weight 20 grams है और इस apparatus के साथ हम आपको 20 gram के 4 slotted weight भी provide करते हैं इस apparatus के साथ हम आपको एक operating manual भी provide करते हैं जिसकी help से आप easily experiment कर सकते हैं तो जैसे आप देख सकते हैं हमारा जाना पर pointer है वो 2 cm पे fixed है अब हम एक एक करके हर 20 gram slotted weight को helical spring पे hang करेंगे और check करेंगे कि 20 gram slotted weight के hang होने से spring में कितनी extension आती है तो जैसे मैंने आपको बताया था pointer के नीचे जो slotted weight attached है उसका weight 20 grams है और अभी यहाँ पर यह reading 2 cm दिखा रहा है और अब हम इसी helical spring पर एक और 20 gram का slotted weight add करेंगे और check करेंगे कि कितनी extension spring में आती है तो अब मैं यह 20 gram का slotted weight इस पर add कर देता हूँ तो यहाँ पर अभी जो हमारा total weight है वो 40 grams हो चुका है तो जैसे आप देख सकते हैं 20 gram का slotted weight add करने के बाद यहाँ पर extension 2 cm से 6 cm होगी है इसका मतलब यहाँ पर 4 cm का increase आया है और अब हम ऐसे ही एक और 20 gram का slotted weight add कर देते हैं तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने अब यहाँ पर second 20 gram का slotted weight add कर दिया है यहाँ पर अब हमारा total weight 60 grams हो चुका है और पहले हमारे पास extension 6 cm थी लेकिन अब यह extension 10 cm हो गई है और अब हम third 20 gram slotted weight को इस पर add कर देते हैं यहाँ पर अब slotted weights का total weight 80 grams हो चुका है अब पहले जो reading थी वो 10 cm थी और इस 20 gram slotted weight को add करने के बाद जो reading आ रही है that is 14 cm अब हम अपना last and fourth 20 gram slotted weight add कर देते हैं और यहाँ पर सारे slotted weights को add करने के बाद जो total weight आ रहा है वो है 100 grams तो पहले हमारी reading 14 cm आ रही थी लेकिन अब इस slotted weight को add करने के बाद हमारी reading 18 cm आ रही है तो इस observation से हम यह note down कर सकते हैं कि after adding every 20 gram of slotted weight 4 cm का increase आता है in the extension अब यह जो भी सारी readings थी जो हमने यहाँ पर observation में note करी यह सारी readings loading की थी हम यहाँ पर slotted weights को helical spring पे load कर रहे थे लेकिन to be sure कि हमारी reading सही थी हम इनी weights को unload करके भी देखेंगे और फिर इनकी readings वापिस note down करेंगे तो 100 grams के लिए यहाँ पर हमारी unloading की reading 18 cm ही होगी अगर यहाँ से मैं 20 gram का slotted weight हटा देता हूँ तो हमारा total weight रह जाता है 80 grams और 80 grams के लिए हमारी extension आती है 14 cm तो अगर मैं यहाँ पर एक और 20 gram का slotted weight हटा देता हूँ तो हमारा total weight अब 60 grams रह जाता है और 60 grams में हमारी unloading की reading आती है 10 cm और अब अगर मैं एक और 20 gram का slotted weight हटा देता हूँ फिर से तो हमारे पास यहाँ पर total weight रह जाता है 40 grams और अब जो हमारे पास यहां पर unloading की reading आ रही है that is equal to 6 cm और अब अगर मैं अपना last 20 gram slotted weight यहां से unload कर देता हूं तो हमारा total weight 20 grams रजाता है और हमारी reading वापिस 2 cm के equal आ जाती है तो अब हम इस apparatus का observation table draw कर लेते हैं तो जैसे अब देख सकते हैं हमारे पास यहां पर first column है वो हमारा है for total weight कि हमारे पास 20 gram में loading unloading कितना था 40 gram में कितना था 60 gram में कितना था and etc हमारे पास यहां पर दूसरा column है that is for loading की loading के time हमारे क्या क्या wire में extension आ रहे थे जो third column है that is for unloading की unloading के time हमारे पास extension की क्या क्या readings आ रहे थे तो final extension L निकानने के लिए कि हमारे जो readings आई हैं वो एकदम सही आई हैं हम loading और unloading का mean calculate कर लेंगे और उसी का mean हमारा final extension होगा for each 20 gram, 40 gram, 60 gram, 80 gram and 100 gram तो जैसे अब देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सारे total weights के लिए इनका extension calculate कर लिया है तो extension को calculate करने के बाद हम इसी observation table की help से एक graph plot करेंगे तो जैसे अब देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक graph draw कर रखा है x-axis पर मैंने load लिया है in gram weight और y-axis पर मैंने extension लिया है in centimeter along x-axis 1 cm is equal to 10 gram weight and along y-axis 1 cm is equal to 1 cm extension तो यहाँ पर आपको extension और load के बीच में points plot कर लेनी है तो जैसे 20 grams के लिए हमारी extension 2 cm थी 40 के लिए 6 cm थी 60 के लिए 10 थी ऐसे ही आपको 5 points plot कर लेने हैं और उनी 5 points के ऊपर आपको एक straight line draw कर लेनी है तो इसी straight line को draw करने के बाद हम helical spring का force constant find out कर सकते हैं तो आपको करना क्या है आपको इस straight line पर कोई भी 2 points select कर लेने हैं तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने आपर A point ले रखा है जो की सबसे topmost point है और B point ले रखा है जो की सबसे lowest point है तो जैसे आप देख सकते हैं मैंने याप पर एक BC line draw कर दी है which is parallel to X axis और एक AC line draw कर दी है which is parallel to Y axis तो आपको इसी graph का slope calculate करना है to find the force constant because slope is equal to force constant of the helical spring तो slope is equal to BC upon AC which is equal to force constant force constant is equal to delta F upon delta L तो BC हमारा delta F हो जाएगा और AC हमारा delta L हो जाएगा तो BC delta F को निकानने के लिए हमें BC की highest value लेनी पड़ेगी तो BC की highest value is 100 gram weight and lowest value is 20 gram weight तो 100 minus 20 is equal to BC और अगर हम AC की बात करें तो AC में भी हमें highest value लेनी पड़ेगी और lowest value लेनी पड़ेगी तो AC की highest value is 18 cm and lowest value is 2 cm तो 18 minus 2 cm is equal to AC so slope is equal to force constant which is equal to delta F upon delta L which is equal to BC upon AC which is equal to 100 minus 20 gram weight upon 18 minus 2 cm which is equal to 80 gram weight upon 16 cm which is equal to 5 gram weight per cm तो 5 gram weight per cm is the force constant of the helical spring which we have used in the Hooks Law Operators तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो Hooks Law Operators के उपर तो इस वीडियो में हमने यापर आपको Hooks Law Operators के बारे में जानकारी दी इसके parts के बारे में discuss करा फिर हमने इस Hooks Law Operators को Observation Table भी draw करा और फिर graph भी plot करा जिसकी help से हमने force constant find out करा helical spring का so we hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि हम हमेशा ऐसी ही वीडियो लाते रहते हैं और अगर आप इस product को खरीडने चाते हैं या इस products related आपकी कोई inquiry है तो आप screen पर दियोए email पर हमें contact कर सकते हैं आप ये product www.scientificcard.com से भी खरीज सकते हैं आप इस product को Amazon पर भी खरीज सकते हैं आप हमारा Instagram और Facebook भी विजिट करें Thank you